नमस्कार दोस्तों Online Medicine डिवह चानल में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको क्लारी नोहा 250 mg टैबलेट का रिवी बताने जा रहा हूँ यह जो क्लारी नोहा 250 mg टैबलेट मार्केट में आती है मैंकाइड कंपनी के आती है छेघॉली का टैबलेट का पका रांकेट में आता है यूजिस के बारे में देखेंगे क्या चीज़ के लिए चलती है तो यह चोग प्लारी नुवा टुट्यूमजी टैबलेट मार्केट में आती है इडीज बैक्टरियस आइडियल अंटिवायोटिक दोस्तों इसको अंटिवायोटिक दवा बोड़ा जाता है इडीज निमोनिया की शिकायत है आपको स्कीन का इंफेक्शन है या फिर स्कीन स्ट्रक्चर इंफेक्शन है या फिर इयर इंफेक्शन है कुछ या फिर फेरंजियाटिस या फिर टॉंसलेटिस की तकलीब है तो उससे छुटकारा पाने के लिए दवा दी जाती है उसको ट्रीट कर नाम हो सकते हैं। यह दवा की बज़े से आपको abdominal pain की शिकायत हो सकती है, nausean humating की शिकायत हो सकती है, diarrhea की शिकायत हो सकती है। यह दवा की बज़े से आपको headache की शिकायत हो सकती है, heartburn की शिकायत हो सकती है, आपको dizziness आ सकता है। और भी कुछ side effect, reaction, allergy आपको नजराती है तो आपके नज़दी के डॉक्टर से आप मुलाकात कर सकते हैं, इसके डोसिस के बारे में देखे कैसा लेना है, जनरली इसको वन टाइम इन डे, डोसिस के लिए आप अपने डॉक्टर का भी सला ले सकते हैं, ऐसे ही आने वाले बहु आपके माईवलियो